सो वेल गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ नियांटिक की ओर से अनाउंस किए हुए टू New Special Events के बारे में, जिसको सुनने के बाद आपका जो गेम के अंदर का इंटरेस्ट है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाएगा। सो वेल, ये कौन कौन से इवेंट है और यहाँ पर इनकी टाइमिंग क्या होने वाली है और आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलेंगे इन इवेंट्स के अंदर। सो वेल, फुल इन्फॉर्मेशन को लेने के लिए वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। सो फिलहाल नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shivam garg, आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। अरे रुको रुको जरा, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलना, ताकि आपसे ऐसी कोई भी वीडियो के अपडेट मिस ना हो जाए। तो चलिए फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। सो वेल गाइस, जो फर्स्ट इवेंट है वो रिलेटेड है आपका पोकेमोन के एपिसोड्स के ऊपर, जो कि आपने देखे होंगे अपनी टेलीविज़न के ऊपर। जी हाँ गाइस, सो इस इवेंट का जो नेम पड़ा है वो है दी animation week 2020 इवेंट। जी हाँ गाइस, जो कि बेस्ड है पोकेमोन जर्नीज दी सीरीज के ऊपर। जी हाँ गाइस, और साथ में आपको देखने को मिलने वाले हैं टू मेन कैरेक्टर्स जिनका नाम है ऐश एंड गो। जी हाँ गाइस, जो कि आपने देखे होंगे अपनी Pokemon journeys the series episodes के अंदर। जी हाँ गाइस, सो वेल ये दोनों के दोनों जो कैरेक्टर्स हैं वो आपको देखने को मिलने वाले हैं आपके गेम के अंदर इस इवेंट के दौरान। और साथ में आपको देखने को मिलेगी एक स्पेशल रिसर्च स्टोरी जो कि इंस्पायर की गई होगी इन्हीं एनिमेशन सीरीज के ऊपर। जी हाँ गाइस, सो वेल हम सबसे पहले अब बात कर लेते हैं कि आपका जो एनिमेशन वीक वाला इवेंट है वो कब स्टार्ट होने वाला है और इसकी टाइमिंग क्या है। सो वेल गाइस, ये इवेंट स्टार्ट होने वाला है 6 नवंबर को सुबह के 8 बजे और ये एंड हो जाएगा 12 नवंबर को रात के 10 बजे। जी हाँ गाइस, यानी कि आपके पास अप्रॉक्सीमेटली 6 डेज अवेलेबल हो रखी है इस इवेंट को प्ले करने के लिए। जी हाँ गाइस, सो ये तो बात हो गई इस इवेंट की टाइमिंग की। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं इस इवेंट के दौरान। सो वेल गाइस, यहाँ पर जो फर्स्ट फीचर निकल के आता है वो ये है कि आपको देखने को मिलेंगे वर्ल्ड कैप पिकाचू वाइल्ड के अंदर, और अगर आप लकी रहिए तो आपको देखने को मिल जाएगा इसका एक शाइनी फॉर्म। जी हाँ गाइस, सो आपको याद होगा कि आपको वर्ल्ड कैप पिकाचू पहले भी प्रोवाइड किया गया था आपके एक स्पॉटलाइट आवर इवेंट के अंदर। सो यहाँ पर गाइस, अगर आपने उस वाले स्पॉटलाइट आवर को प्ले नहीं किया होगा और अगर आपने कैच नहीं किया होगा world cap Pikachu, so well आपके पास दोबारा से मौका आ चुका है वर्ल्ड कैप पिकाचू को कैच करने का और दोबारा से इसका एक शाइनी फॉर्म को इनकाउंटर करने का। सो अब जो सेकंड फीचर निकल के आता है वो यह है गाइस कि आपको देखने को मिलने वाला है आपका फेवरेट पोकेमोन यानी कि लुगिया 5 स्टार रेड के अंदर आफ्टर the 5 नवंबर। जी हाँ गाइस, और यहाँ पर इस टाइम ये सीखेगा एक न्यू अटैक जिसका नाम होगा एरोब्लास्ट। जी हाँ गाइस, यानी कि आप एबल हो जाओगे एक लुगिया को कैच करने के लिए जो कि आपकी बार होगा एरोब्लास्ट अटैक के साथ। जी हाँ गाइस, जो कि यार मेरे को तो काफी अच्छा लगा इस फीचर को सुनने के बाद, और आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताना। और कुछ इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगे काफी सारे रेयर पोकेमोन रेड के अंदर, जैसे कि आपको देखने को मिल सकता है आइवीसॉर, पिंसर, स्नोलैक्स, गोलोरक या फिर ऐसी और भी काफी सारे रेयर पोकेमोन। जी हाँ गाइस, और इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगे काफी सारे इवेंट पोकेमोन वाइल्ड के अंदर मोर फ्रिक्वेंटली। जी हाँ गाइस, जैसे कि आपको देखने को मिल सकते हैं बल्बासौर, एग्जीक्यूटो, क्यूबोन, साइथर, ड्रेटिनी, सिंडाक्यूल और ऐसे ही और भी काफी सारे पोकेमोन। जी हाँ गाइस, और यहाँ पर मजे की बात तो ये है कि अगर आप लकी रहिए तो आपको देखने को मिल जाएगा एक शाइनी क्यूबोन जो कि इस इवेंट का मेन पोकेमोन भी है। जी हाँ गाइस, और जो अगला फीचर है उसमें से आपको देखने को मिलने वाले हैं four main Pokemon seven kilometre egg में से। जी हाँ गाइस, जिसमें से आपको देखने को मिल सकता है पीचू, मैंटिक, रायोलू एंड क्यूबोन, जो कि एक तरीके से आप बोल सकते हो बेबी पोकेमोन्स। जी हाँ गाइस, और यहाँ पर भी आपको देखने को मिल सकता है इन सेवन किलोमीटर एग में से एक शाइनी क्यूबोन। जी हाँ गाइस, और जो अगला फीचर है उसमें आपको देखने को मिलेगी एक टाइम्ड रिसर्च स्टोरी जिसको आपको कंप्लीट करना होगा, और जैसे आप उसको कंप्लीट कर लेते हो तो आपको देखने को मिलेगा एंड में एक स्पेशल एक्सक्लूसिव पोकेमोन। जी हाँ गाइस, और ये जो स्टोरी होगी वो बेस्ड होगी पोकेमोन जर्नीज दी सीरीज के ऊपर, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। और इसी तरीके से गाइस आपको देखने को मिलेगा एक और न्यू फीचर जो कि यार काफी एक्साइटिंग सा है। जी हाँ गाइस, यानी कि आपको देखने को मिलेगा गो गो स्नैपशॉट के अंदर। जी हाँ गाइस, सो यहाँ पर जो है मेरे को ये तो नहीं पता कि आपको गो कैरेक्टर देखने को मिलेगा स्नैपशॉट के अंदर या फिर आपको देखने को मिलेगा गो का पोकेमोन। सो वेल इसके बारे में जो आपको पता चल जाएगा सिक्स नवंबर को। लेकिन यहाँ पर जो है ये मजे की बात होगी कि आपको एक और न्यू कैरेक्टर देखने को मिलेगा इस इवेंट के दौरान। जी हाँ गाइस, और इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगे गो के कुछ आइटम्स यानी कि फ्री आइटम्स। जी हाँ गाइस, जो कि आप ले सकते हो शॉप के अंदर से, जो कि आपको देखने को मिलेंगे इस इवेंट के दौरान। जी हाँ गाइस, तो यार ऐसे में जो आप चूज कर सकते हो कि आपको कौन सा कैरेक्टर ज्यादा अच्छा लग रहा है ऐश या गो में से, और फिर आप उसको अपना मेन अवतार चूज करके रख सकते हो। सो वेल गाइस, ये आपको देखने को मिलने वाले हैं कुछ स्पेशल फीचर्स इस इवेंट के दौरान, जिसका नाम है the animation week of 2020 event. जी हाँ गाइस, सो यार आप इसके अंदर पार्टिसिपेट करना मत भूलना ताकि आपको देखने को मिल सके ये सारे के सारे फीचर्स और स्पेशली ये कैरेक्टर जिसका नाम है गो। जी हाँ गाइस, सो वेल दोस्तों, ये तो बात हो गई फर्स्ट इवेंट के बारे में, लेकिन अब जो सेकंड इवेंट निकल के आता है वो तो यार काफी मजेदार होने वाला है। जी हाँ गाइस, क्योंकि आपको देखने को मिलने वाले हैं दो पोकेमोन के community days November month के अंदर। जी हाँ गाइस, यानी कि आपको पता होगा कि आपको फीचर करवाया जाता है ओनली वन पोकेमोन का सीडी पर मंथ, लेकिन इस मंथ आपको करवाया जाएगा दो पोकेमोन का सीडी। जी हाँ गाइस, सो वेल जिन दो पोकेमोन्स को इस बार चूज किया गया है सीडी के अंदर वो है आपका पहला पोकेमोन इलेक्टाबज और जो दूसरा पोकेमोन है वो है मैगमार। जी हाँ गाइस, और इन पोकेमोन्स के सीडीज हमारे लिए काफी स्पेशल होने वाले हैं क्योंकि काफी सारे प्लेयर्स के पास इन पोकेमोन्स के शाइनी फॉर्म अवेलेबल नहीं है। सो वेल यहाँ पर जो है सीडीज के अंदर हम इनके शाइनी फॉर्म को इजीली कैच कर पाएंगे। सो वेल यार ये काफी स्पेशल होने वाले हैं मेरे लिए, और आपको क्या लगता है कि आपके लिए होंगे कि नहीं होंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताना। सो वेल दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं फर्स्ट पोकेमोन के सीडी के बारे में, यानी कि इलेक्टाबस के सीडी के बारे में। सो वेल इसकी जो टाइमिंग है वो है फिफ्टीन नवंबर यानी कि पंद्रह नवंबर सुबह के ग्यारह बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक, जो कि ऑलमोस्ट हर सीडी की टाइमिंग यही होती है।
और जब तक रहेगी जब तक कि कोविड नाइन्टीन हमारा खत्म नहीं हो जाता। जी हाँ गाइस, और यहाँ पर आपको जो फीचर्स देखने को मिलेंगे वो भी ऑलमोस्ट सेम है हर सीडी की तरह। हाँ, बस दो तीन फीचर आपको अलग देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको देखने को मिलेंगे Electabuzz more frequently in the wild, और अगर आप लक्की होंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा इसका एक शाइनी फॉर्म। सो बेसिकली यहाँ पर लक्की होना कुछ नहीं है क्योंकि सीडीज के अंदर हर किसी को देखने को मिल जाता है इजीली उन पोकेमॉन्स के shiny form. So well lucky होने का यहाँ पर जो है कुछ भी मैटर नहीं करता। सो वेल अब जो अगला फीचर निकल के आता है वो ये है कि अगर आप करोगे अपने इलेक्टाबस को इलेक्टिवायर में इवॉल्व इस सीडी के दौरान, सो वेल गाइस आपका जो इलेक्टिवायर होगा उसे पता चलेगा एक न्यू अटैक जो कि होगा फ्लेम थ्रोअर। जी हाँ गाइस, सो वेल ये एक न्यू अटैक होने वाला है इलेक्टिवायर के लिए जो कि आपको देखने को मिलेगा इस सीडी के अंदर। जी हाँ गाइस, और बाकी फीचर्स के बारे में तो आपको ऑलरेडी पता होगा, यानी कि आपको देखने को मिलेंगे इलेक्टाबस स्नैपशॉट्स के अंदर और आपको देखने को मिलेगा शॉप के अंदर एक बारह सौ अस्सी पॉकी कॉइन्स का एक बंडल जो कि होगा इलेक्टाबस का कम्युनिटी डे बॉक्स। जी हाँ गाइस, और इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगी एक ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की टिकट शॉप के अंदर, जिसको अगर आप परचेज करोगे तो आपका अनलॉक हो जाएगा एक इलेक्टाबस का सीडी स्पेशल रिसर्च स्टोरी, जिसको आप कभी भी कंप्लीट कर सकते हो। जी हाँ गाइस, और जो अगला फीचर है उसमें आपको देखने को मिलेगा एलिकिड टू किलोमीटर एग में से, जो कि बेसिकली इलेक्टाबस का एक नॉन इवॉल्व फॉर्म है, यानी कि जो फर्स्ट फॉर्म होता है इलेक्टाबस का, यानी कि इसको आप कह सकते हो बेबी पोकेमोन। जी हाँ गाइस, जो कि आपको देखने को मिलेगा टू किलोमीटर एग में से। सो वेल ये तो बात हो गई फीचर्स के बारे में, लेकिन अब जो बात निकल के आती है बोनसेस को लेकर जो कि मेन होते हैं सीडी के अंदर, वो ये है गाइस कि आपका जो इंस्टेंस ड्यूरेशन होगा वो हो जाएगा तीन घंटे के लिए, जो कि आपको देखने को मिलता है हर सीडी के अंदर। लेकिन अब जो मेन बोनस निकल के आता है वो ये है गाइस कि आपका जो डिस्टेंस होगा एक्स को हैच करने को लेकर वो हो जाएगा वन फोर्थ। जी हाँ गाइस, सो फिलहाल मेरे को तो इस बार के बोनस में बिल्कुल मज़ा नहीं आया, क्योंकि ये लोग इसकी जगह दे सकते थे तीन गुना डबल कैंडी पोकेमोन को कैच करने के बाद, जो कि यार काफ़ी अच्छा बोनस होता, लेकिन इन लोगों ने वन फोर्थ हैच डिस्टेंस रखा इस बार बोनस के रूप में, जो कि यार काफ़ी अच्छा नहीं है। और आपको क्या लगता है इस बोनस के बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताना। सो फिलहाल गाइस ये तो बात हो गई हमारे इलेक्टाबस के सीडी के बारे में। सो अब हम बात कर लेते हैं मैगमार के सीडी के बारे में, यानी कि इसकी टाइमिंग क्या है, फीचर्स क्या है और बोनसेस क्या है। सो मैगमार के सीडी की जो टाइमिंग है वो है इक्कीस नवंबर, यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर सुबह के ग्यारह बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक। जी हाँ गाइस, और जो फीचर्स है वो सबके सब एकदम सेम है इलेक्टाबस के सीडी की तरह। जी हाँ गाइस, बस यहाँ पर आपका जो इलेक्टाबस है उसकी जगह आपको देखने को मिलेगा मैगमार मोर फ्रिक्वेंटली वाइल्ड के अंदर, और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा उसका भी एक शाइनी फॉर्म। जी हाँ गाइस, हाँ बस इस फीचर में यही चेंज होगा कि अगर आप करोगे मैगमार को मैग मोटर में इवॉल्व इस सीडी के दौरान, सो वेल दोस्तों आपका जो मैग मोटर होगा वो लर्न कर जाएगा एक न्यू अटैक जो कि होगा थंडर बोल्ट अटैक। जी हाँ गाइस, जो कि काफ़ी स्पेशल मूव होने वाला है मैगमोटर का। जी हाँ गाइस, और कुछ इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगा मैगमार का बेबी फॉर्म 2 किलोमीटर एग में से, जो कि होगा मैग भी। जी हाँ गाइस, यानी कि जिस तरीके से आपको देखने को मिला था इलेक्टाबस का बेबी फॉर्म जो कि था इलेक्टेड, वैसे ही आपको देखने को मिलेगा मैग भी 2 किलोमीटर एग में से। और जो बाकी के फीचर्स और बोनसेस है वो एकदम एग्जैक्ट सेम है इलेक्टाबस के सीडी की तरह। जी हाँ गाइस, सो यार मैं आपको उनको दोबारा नहीं बता रहा। सो यार इस तरीके से आपको देखने को मिलने वाले हैं दो स्पेशल इवेंट November Month के अंदर, जिसमें से जो पहला इवेंट है वो है एनिमेशन वीक ऑफ 2020 और जो दूसरा इवेंट है वो है दो पोकेमॉन गो के community days November month के अंदर। जी हाँ गाइस, सो फिलहाल मेरे को उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी, इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल लगी होगी। सो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलना, ताकि आपसे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के अपडेट कभी मिस ना हो जाए। और इस वीडियो को आप जहाँ तक शेयर कर सकते हो वहाँ तक शेयर कर देना, ताकि आपके दोस्तों को भी इन दोनों स्पेशल इवेंट के बारे में पता चल सके और वो भी इनके अंदर पार्टिसिपेट कर सके। और कमेंट करके बताना कि आपको ये दोनों स्पेशल इवेंट कैसे लगे और हमारी वीडियो कैसी लगी। सो फिलहाल आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही और मिलते हैं आपके साथ ऐसे एक अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। तब तक के लिए good bye, stay home and thank you for watching this video.